तो देखिए बच्चों, हम पढ़ रहे थे ट्वेल्थ क्लास की इतिहास की पाठ्य पुस्तक का भाग तीन, जिसमें मुख्यतः आधुनिक भारत का इतिहास है। और इसमें हम जो पाठ पढ़ रहे थे औपनिवेशिक शहर, वो हमने पूरा कर लिया था और पिछली कक्षा में हमने उसके कुछ प्रश्न उत्तर भी हल किए थे। शेष प्रश्न उत्तर आज इस कक्षा में हम हल करेंगे इस पाठ के, जो है औपनिवेशिक शहर। तो देखिए बच्चों, इस आज का पहला प्रश्न, मतलब पाठ्य पुस्तक का छठा प्रश्न है, 18वीं शताब्दी में शहरी केंद्रों का रूपांतरण किस तरह हुआ। प्रश्न है कि 18वीं शताब्दी में शहरी केंद्रों का मतलब 18वीं शताब्दी से पहले शहर किस तरह के थे और 18वीं शताब्दी के बाद शहर कैसे बदल रहे थे, ये हमें बताना है। तो रूपांतरण का मतलब 18वीं शताब्दी से पहले जब यहाँ पर मुगलों का शासन था तो मुख्य शहर कौन-कौन से होते थे जो मुगल सत्ता के केंद्र थे, मुगल राजधानी थी, हमने पढ़ा था दिल्ली, आगरा और लाहौर। अब धीरे-धीरे कैसे वो बदल रहे थे, तो जब मुगल सत्ता कमजोर पड़ी तो कुछ क्षेत्रीय शहरों का उदय हुआ, जैसे लखनऊ वगैरह, ये कुछ शहर थे जो विकसित हो गए थे। उसके बाद हमने देखा कि जब यूरोपीय भारत में बहुत ज़्यादा व्यापार करना उन्होंने शुरू कर दिया था यूरोपीय शक्तियों ने भारत में, तो जो थल आधारित मार्ग थे, थल आधारित व्यापार था, उसका स्थान जल आधारित व्यापार ने ले लिया था। मतलब यूरोपीय लोग बंदरगाहों से ज़्यादा व्यापार करते थे, तो भारत के जो बंदरगाह शहर थे जो समुद्री किनारे के आसपास थे वो ज़्यादा विकसित होते गए। और तीन मुख्य औपनिवेशिक शहर हमने पढ़े थे, कलकत्ता, उसके बाद मद्रास और बंबई, ये इस तरह से हमने पढ़े थे। तो वही हमें बताना है कि कैसे रूपांतरण हो रहा था। तो देखिए, 17वीं शताब्दी में भारत में मुख्य शहर कौन से थे? आगरा, दिल्ली और लाहौर, जो मुगल सत्ता की राजधानियां होती थी। यहां मुगल बादशाह, मनसबदार, जागीरदार, व्यापारी, कलाकार, अन्य प्रशासक वर्ग होते थे। मतलब जो मुख्य लोग थे सत्ता में जो भागीदारी रखते थे वो यहीं पर रहते थे, जिनमें मुगल बादशाह है, मनसबदार जो बड़े अधिकारी होते थे मुगलों में उन्हें मनसबदार कहते थे, जागीरदार, व्यापारी, कलाकार, ये यहीं ज्यादा रहते थे। तो ये मुख्य शहर थे उस समय जब मुगल सत्ता भारत में थी 18वीं शताब्दी से पहले पूर्व औपनिवेशिक काल में मुख्य शहर थे आगरा, दिल्ली और लाहौर। अब देखिए, 18वीं शताब्दी में मुगल सत्ता कमजोर होने लग गई थी। कमजोर हो जाने के कारण क्षेत्रीय शक्तियों का उदय हुआ। समझ रहे हो ना, जो मुख्य शक्ति थी भारत की मुगल, वो कमजोर हो गए तो क्षेत्रीय राज्यों का उदय हुआ। बहुत सारे छोटे-छोटे राज्य बनने लग गए थे, जिनमें थे लखनऊ, हैदराबाद, सेरिंगपट्टनम जो कर्नाटक में पड़ता है, पूना, नागपुर, बड़ौदा, तंजोर आदि नगरों का महत्व बढ़ने लग गया था। ये हमने जब इस पाठ को हम पढ़ रहे थे अच्छे से, जब हमने चर्चा भी की थी, तो उसी तरह हमें ये उत्तर बनाना है कि कैसे ये बदल रहे थे शहर। तो जब मुगल सत्ता कमजोर हो रही थी तो ये शहर थे, इनकी चमक तो हल्की पड़ रही थी और नए शहर व्यापार का मुख्य केंद्र बन रहे थे, लोगों को आकर्षित कर रहे थे। आगे देखते हैं, फिर 18वीं शताब्दी में आगे क्या होता है? 18वीं शताब्दी के अंत तक स्थल आधारित, ध्यान देना, स्थल आधारित साम्राज्यों का स्थान शक्तिशाली जल आधारित यूरोपीय साम्राज्यों ने ले लिया। मतलब स्थल मार्ग से व्यापार कम होता था तो जो स्थल भाग में शहर स्थित थे वहां पर व्यापार वाणिज्य की गतिविधियां कम हो गई और जहां पे जो मार्ग समुद्र, जो शहर समुद्री मार्ग पे पड़ते थे वो विकसित होते गए। आगे देखिए, 18वीं सदी में शहरी केंद्रण का रूपांतरण बड़ी तेजी से हुआ। मतलब 18वीं सदी, ये 18वीं सदी के अंत में और फिर ये 18वीं सदी में बड़ी तेजी से हुआ। पुर्तगालियों ने 1510 में पणजी गोवा में है वो नगर बसाया था। डचों ने 1605 में मछलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम। उसके बाद है फ्रांसीसियों ने 1673 में पांडिचेरी, अंग्रेजों ने सोलह में मद्रास बसाया और 1661 में बंबई और 1690 में कलकत्ता अंग्रेजों के द्वारा ये शहर बसाए गए, बाकी अन्य यूरोपीय शक्तियों के द्वारा। ये मुख्यतः जलमार्गों पर स्थित बंदरगाह थे, तो ये शहर विकसित होते जाएंगे और जो पुराने शहर थे 18वीं शताब्दी से पहले के शहर थे वो अब धीरे धीरे व्यापार वाणिज्य का केंद्र नहीं रहेंगे और उनका महत्व कम होता जाएगा। ठीक है, आगे ये नए नगर व्यापार वाणिज्य का मुख्य केंद्र बन गए थे। जो नए नगर थे वो आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों से मजदूर, कारीगर, छोटे बड़े व्यापारी, सौदागर, बुनकर आदि रोजगार की तलाशों में इन बड़े शहरों की तरफ आने लगे थे, जिससे ये नए औपनिवेशिक शहर विकसित होते चले गए। तो इस तरह से 18वीं शताब्दी में शहरों में जो विकास था, औपनिवेशिक शहर विकसित हुए और पहले के जो नगर थे भारत में वो अब उतने विकसित नहीं रहे थे। देखिए बच्चों, अगला प्रश्न, औपनिवेशिक शहरों में सामने आने वाले नए तरह के सार्वजनिक स्थान कौन से थे और उनके क्या उद्देश्य थे? तो देखिए, जो ग्रामीण समाज होता था उनमें मेलजोल ज्यादा होता है, आपस में मिलते हैं, व्यक्तिगत जानकारी होती है और उनमें उनके संबंधों में घनिष्ठता होती है ग्रामीण क्षेत्रों में। जबकि शहरी क्षेत्रों में सब अपने काम में बिजी रहते हैं और उनके संबंधों में घनिष्ठता नहीं होती, केवल हाय हेलो होती है, बहुत ज़्यादा घनिष्ठता नहीं होती। मिलने के लिए कोई ऐसे स्थान नहीं होते जहां वो सार्वजनिक रूप से मिल सकें। अब जब ये शहर विकसित हो रहे थे, औपनिवेशिक बड़े शहर कलकत्ता, दिल्ली और मद्रास, तो उनमें भी कुछ नए सार्वजनिक स्थल ऐसे बने थे जहां पर लोग जाते थे, अपना मनोरंजन करते थे, जो खाली समय होता था वो बिताते थे और दूसरे लोगों से मिलते जुलते थे। तो उन स्थलों के बारे में हमें बताना है। तो देखिए, औपनिवेशिक शहर में सामने आने वाले नई तरह के सार्वजनिक स्थल जैसे टाउन हॉल, सार्वजनिक पार्क बनने लग गए थे, रंगशालाएं जहां पर नाटक वगैरह होते थे और सिनेमा हॉल खुलने लग गए थे, पिक्चर वगैरह देखने जाते थे लोग वहां पे आदि। इन नए सार्वजनिक स्थानों के बनने से शहरों के लोगों को मिलने जुलने, शहरों के लोगों को मिलने जुलने की नई उत्तेजक जगह, नए उत्तेजक जगह और अवसर मिलने लग गए थे। तो ये कुछ सार्वजनिक स्थल थे जो विकसित हुए, जिनमें शहर के लोग खाली समय में अपना समय यहाँ जाके व्यतीत करते थे, एक दूसरे से मिलते जुलते थे और अपने संबंधों को प्रगाढ़ करते थे, संबंध मजबूत बनाते थे। तो औपनिवेशिक शहरों में नए सार्वजनिक स्थल मनोरंजन के कौन-कौन से थे वो आपको बताने हैं, ये हैं। अब यहाँ होता क्या था तो देखिए, शहरों में नए सामाजिक समूह बनने लग गए। अब जो वो मिल रहे थे ना, आपस में लोग मिलते थे, तो वहां पर ऐसे नहीं पूछते थे कि एक तरह से जो पुराने रूढ़िवादी विचार थे वो बदलने लग गए थे। जाति वगैरह को कोई नहीं पूछता था। वहां पर जब सार्वजनिक स्थलों पर मिलते थे, पार्कों में मिलते थे, सिनेमा हॉल, रंगशालाओं, टाउन हॉल में जब लोग आपस में मिलते थे, तो इनकी आ, मतलब प्राचीन भूमिका क्या रही, जाति क्या है, इस तरह से समाज में क्या स्थिति है, वो ज़्यादा महत्व की नहीं थी, वर्तमान स्थिति महत्व की थी। तो वही है, शहरों में नए सामाजिक समूह बनने लग गए तथा लोगों की पुरानी पहचानें अब महत्वपूर्ण नहीं रही थी। अब समय बदल रहा था। आज वो, आज उसकी पहचान क्या है वो महत्वपूर्ण थी, पहले वो क्या था, कैसा था, ये महत्वपूर्ण नहीं रहा था। अब इससे शहरी औरतें घरों से बाहर निकलने लगी और सार्वजनिक जीवन में औरतों की भी भागीदारी बढ़ने लग गई थी। ठीक है, तो औरतें भी बाहर निकलती थी, सार्वजनिक स्थानों पे जाती थी, आपस में मिलती जुलती थी, तो सार्वजनिक जीवन में औरतों की भागीदारी बढ़ गई थी। कुछ रूढ़िवादी लोग इससे नाराज थे, वो केवल औरत को एक माता और पत्नी के रूप में ही देखना चाहते थे, वो नहीं चाहते थे कि औरतें भी सार्वजनिक सार्वजनिक जीवन में अपना हाथ बटाएं, बाहर निकले घरों से। तो ये परिवर्तन समाज में धीरे धीरे हो रहे थे शहरों में, नए उपनिवेशिक शहरों के विकास के कारण और नए सार्वजनिक स्थलों के विकसित होने के साथ ही। देखिए बच्चों, अगला प्रश्न, 19वीं सदी में नगर नियोजन को प्रभावित करने वाली चिंताएं कौन-कौन सी थी? मतलब जब बड़े-बड़े नगर बन रहे थे तो औपनिवेशिक सरकार के सामने चिंताएं क्या थी, इन नगरों को नियोजित करने की चिंता उनके सामने मुख्य थी, ये हमने पढ़ा था। जैसे सुरक्षा के लिए सुरक्षा महत्वपूर्ण होती थी। अंग्रेज चाहते थे कि नगर में जो हमारी बस्ती है वो अलग थलग रहे, सुरक्षा की दीवारों से घिरी रहे और विद्रोह के समय हम सुरक्षित रहे। तो सुरक्षा की बड़ी चिंता होती थी एक तो औपनिवेशिक शहरों में। नक्शे बनवाने की भी बड़ी फिक्र होती थी, चिंता होती थी कि शहर के नक्शे बनाने हैं, सुरक्षा उद्देश्य होता था। नगरों में जो महामारियां फैलती थी, बीमारियां फैलती थी, उनसे नगरों को कैसे बचाया जाए, नगरों की जनगणना वगैरह करना, ये बहुत सारी नई चिंताएं पैदा हो गई थी जैसे जैसे नगर बढ़ रहे थे। वही हमें बताना है कि 19वीं सदी में नगर को नियोजित करना है, तो नगर नियोजन से प्रभावित, नगर नियोजन को प्रभावित करने वाली चिंताएं कौन सी थी? तो देखिए कौन सी थी। नगर, नगर नियोजन को प्रभावित करने वाली चिंताएं निम्नलिखित थी। नगर को समुद्र के निकट बसाना है, एक तो ये चिंता होती थी, क्योंकि जो बंदरगाह थे वही रोजगार के मुख्य साधन थे। व्यापार वहीं से होता था तो व्यापारी भी चाहते थे कि बंदरगाह के आसपास ही रहें। मजदूर आते थे तो उनको भी मजदूरी वहीं मिलती थी, जहाज से सामान उतारना चढ़ाना। बिचौलिए होते थे, दुभाषिए, तो उनको भी रोजगार वहीं मिलता था। तो मुख्य रोजगार के केंद्र बंदरगाह थे, इसलिए समुद्र के आसपास ही लोग बसना चाहते थे। तो ये एक बड़ी समस्या थी कि इतने सारे लोगों को समुद्र के आसपास ही कैसे बसाएं, दूर कोई रहना नहीं चाहता। आपने देखा था ना कि बंबई प्रारंभ में सात टापुओं पे बसा हुआ एक शहर था, अलग अलग सात टापू। फिर जैसे जैसे बंबई की जनसंख्या बढ़ती गई, उन टापुओं को आपस में जोड़ दिया गया मिट्टी वगैरह डाल के, और बड़ा भूभाग तैयार कर लिया गया था। तो पहली चिंता क्या थी? नगर को समुद्र के निकट ही बसाना है। 19वीं शताब्दी के नगर नियोजन की प्रमुख चिंता थी। औपनिवेशिक सरकार नगरों को समुद्र के निकट विकसित करना चाहती थी ताकि यूरोपियों के व्यापारिक उद्देश्यों की पूर्ति भली भांति हो सके। तो पहली चिंता थी कि जो नगर है वो समुद्र के आसपास ही बसे। आगे और क्या चिंताएं थी? नगर नियोजन की दूसरी महत्वपूर्ण चिंता थी सुरक्षा से संबंधित थी कि नगरों को सुरक्षित भी रखना है, अंग्रेजों की बस्ती सुरक्षित रहे। पढ़ा था अपन ने जब अपन इस पाठ का अध्ययन कर रहे थे, बड़े अच्छे से ये चीज समझी थी। तो देखिए, सुरक्षा की दृष्टि से यूरोपीय भारतीयों के खतरे से दूर, पृथक व पूर्ण रूप से सुरक्षित बस्तियों में रहना चाहते थे। जब अठारह सत्तावन की क्रांति हुई थी तो बहुत सारे अंग्रेज मारे गए थे भारतीय विद्रोही के विद्रोहियों के हाथों से। इसलिए अब अंग्रेज चाहते थे कि हम सुरक्षित बस्तियों में रहें, तो नगरों को सुरक्षित बनाना था, खासकर हम ऐसी जगह पर रहें जो भारतीयों से पृथक बस्ती हो, अलग बस्ती हो और जो सुरक्षित भी हो, भारतीयों से थोड़ी दूरी बनाकर रहें, सुरक्षित रूप से रहें। तो देखिए, अब इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए सिविल लाइंस नाम के नए शहरी क्षेत्र विकसित किए गए। लगभग हर शहर में एक अलग क्षेत्र होता था जिसको कहते थे सिविल लाइंस, और उस सिविल लाइंस क्षेत्र में केवल यूरोपीय लोगों को ही रहने की अनुमति थी, भारतीय लोग वहां नहीं रह सकते थे। कारण सुरक्षा के उद्देश्य, और अपने आप को वो थोड़ा सा अच्छा मानते थे भारतीयों की बजाय। किए गए जिनमें केवल यूरोपीय ही निवास करते थे। तो ये सुरक्षा के उद्देश्य से ऐसा किया गया था। अगली समस्या क्या थी, अगली चिंता क्या थी? शहरों के नक्शे अथवा मानचित्र तैयार करना भी जरूरी था। नगर नियोजन की एक अन्य महत्वपूर्ण चिंता थी, नक्शे और मानचित्र तैयार होने चाहिए। एक तो सुरक्षा के उद्देश्य होता था, नगर का पता होना चाहिए कि किस तरफ कौन सी जनसंख्या ज्यादा रहती है, ताकि अगर विद्रोह होता है तो उसे दबाया जा सके सारी जानकारियों के साथ। इसके अलावा नई जनसंख्या, नई बस्ती अगर कहीं बसानी है तो जो सरकार है उसको पता होना चाहिए कि शहर में पहाड़ी किस तरफ है, खाली जगह किस तरफ है, जंगल किस तरफ है। तो इन सब उद्देश्यों की पूर्ति के लिए क्या बनाए जाते थे? नक्शे और मानचित्र। तो ये तैयार करना भी एक चिंता होती थी नगर को नियोजित करने के लिए। अगली चिंता क्या है? शहरों में फैलने वाली विभिन्न बीमारियों पर काबू करना भी एक बड़ी चिंता थी। जो महामारियां फैलती थी, प्लेग, हैजा हमने देखा था, आग लग जाती थी कच्ची झोपड़ियों में तो पूरे शहर में आग फैल जाती थी। तो इस तरह की जो समस्याएं थी महामारी से संबंधित, आग से संबंधित, उन पर भी काबू पाना जरूरी है। और उन पर काबू पाने के लिए अंग्रेजों ने क्या किया था? भारतीय जो लोग थे उनको शहर के बाहर की तरफ धकेल दिया था, भारतीय बस्तियों को उजाड़ दिया था कि तुम जाओ शहर के बाहर रहो, क्योंकि बीमारियां यहीं से फैलती है, कच्ची बस्तियों से ही। तो देखिए, शहर को अधिक स्वास्थ्यकर, मतलब शहर स्वस्थ होना चाहिए, शहर को अधिक स्वास्थ्यकर बनाने के एक उपाय शहर में खुले स्थान छोड़े जाने के रूप में ढूंढ लिया गया कि भारतीय जो हैं इनकी बस्ती बहुत कंजस्टेड होती है, घर बहुत पास-पास होते हैं, सूर्य की रोशनी भी नीचे तक नहीं पहुंच पाती, तो बीमारियां यहीं से शुरू होती है, फिर पूरे शहर में फैल जाती है। तो इन बस्तियों को यहाँ से हटाओ और इनको शहर के बाहर की तरफ भेज दो, वहां रहेंगे, और इस जगह को खाली छोड़ दो ताकि शहर स्वस्थ रहे, सुंदर रहे। तो खाली जगह एक उपाय था शहर को स्वास्थ्यकर बनाने के लिए ढूंढ लिया अंग्रेजों ने। अगली समस्या है शहरों के रखरखाव के लिए पर्याप्त धन जुटाना। अब इतना सब करना है, शहर में सड़कें बनानी है, पेयजल आपूर्ति करना है, गंदे पानी को बाहर निकालना है, मतलब नालियां बनानी है, जनगणना भी की जाती थी, नक्शे तैयार, मतलब प्रशासनिक खर्चा भी होना था नगर के ऊपर। अब ये खर्चा कहाँ से आएगा, तो ये खर्चा जुटाना भी एक बड़ी समस्या थी। तो देखिए क्या किया, पर्याप्त धन जुटाना नगर नियोजन की एक अन्य चिंता थी, इसलिए कलकत्ता नगर के रखरखाव के लिए 1817 में क्या बनाई गई थी? Lottery committee. कलकत्ता में एक कमेटी होती थी, वो लॉटरी बेचती थी। लॉटरी बेचकर जो उसकी इनकम होती थी उस पैसे को वो शहर के नियोजन पर खर्च करती थी। तो मतलब धन की आवश्यकता की पूर्ति के लिए क्या बनाई गई? लॉटरी कमेटी, कलकत्ता में ऐसा किया गया था। बाकी हमने देखा था कि धन प्राप्त करने के लिए कर भी लगा दिए जाते थे, वार्षिक कर लिए जाते थे लोगों से। तो ये सारी चीजें थी, ये चिंताएं थी शहरों को नियोजित करने के लिए। अगला प्रश्न, नए शहरों में सामाजिक संबंध किस हद तक बदल गए थे? जो नए शहर थे उनमें सामाजिक संबंध कैसे होते थे, व्यक्ति एक दूसरे से किस तरह मिलता था, क्या सोचते थे एक दूसरे के बारे में। जबकि हमने देखा कि ग्रामीण क्षेत्रों में संबंध घनिष्ठ होते थे, मिले जुले होते थे, एक दूसरे को अच्छे से जानते थे। तो शहरों में क्या हो रहा था? तो शहरों में हमने एक तो देखा ना कि रूढ़िवादिता दूर हो रही थी, नारियां जो स्त्रियां हैं वो घरों से बाहर निकलकर सार्वजनिक जीवन में उनकी भागीदारी बढ़ रही थी, ये हमने देखा था। इसके अलावा और क्या-क्या है देखते हैं। देखिए, नए शहरों के विकास से सामाजिक संबंधों को अनेक रूपों में प्रभावित किया। पुराने छोटे शहरों में विद्यमान, देखिए छोटे शहरों में विद्यमान सामंजस्य सामंजस्य एवं जान पहचान का नए शहरों में अभाव था। वहां जीवन सदैव भागता दौड़ता सा प्रतीत होता था। शहरों में भागता दौड़ता सा जीवन था, सब अपने कामों में व्यस्त रहते थे, एक दूसरे से मिलने का ज्यादा समय नहीं होता था, व्यक्तिगत रूप से एक दूसरे को बहुत ज्यादा अच्छे से नहीं जानते थे। ठीक है, आगे देखिए, किंतु नए शहरों में भी टाउन हॉल, सार्वजनिक पार्क और 20वीं शताब्दी में सिनेमा हॉल जैसे सार्वजनिक स्थलों के निर्माण से शहरों में भी लोगों को परस्पर मिलने जुलने के अवसर उपलब्ध होने लग गए थे। मतलब शहरों में भी अब लोग आपस में मिलने जुलने लग गए थे, नए सार्वजनिक स्थल खुल गए थे जहां पर लोग अपना खाली समय व्यतीत करते थे, एक दूसरे से मिलते थे, संबंध बनाते थे। नए नए व्यवसायों के विकसित होने के कारण शहरों में क्लर्क, शिक्षक, वकील, डॉक्टरों, इंजीनियरों और अकाउंटेंट्स आदि की मांग में निरंतर वृद्धि होती गई। इस प्रकार मध्यम वर्ग का विस्तार होने लगा। पहले अलग तरह के रोजगार होते थे, व्यापारी, मजदूर वगैरह। अब एक नया मध्यम वर्ग तैयार हो रहा था जो ज्यादा पढ़ा लिखा होता था पहले वाले वर्गों की बजाय। ये नए रोजगार के साधन विकसित होने से ऐसा हुआ। नए वर्ग कौन से तैयार हुए तो देखिए क्लर्क की जरूरत पड़ी अंग्रेजों को, तो क्लर्क एक समुदाय, शिक्षक, वकील, डॉक्टर, इंजीनियर, अकाउंटेंट्स, ये एक नया मध्यम वर्ग तैयार हुआ। ये थोड़े पढ़े लिखे थे। ये अखबारों, ये जो मध्यम वर्ग हमने पढ़ा ना अभी, जो हमने अभी मध्यम वर्ग पढ़ा, शिक्षक, क्लर्क, वकील, डॉक्टर, इंजीनियर, अकाउंटेंट्स, तो देखिए ये अखबारों, पत्रिकाओं एवं सार्वजनिक सभाओं में अपनी राय व्यक्त करने लगे। इस प्रकार बहस एवं चर्चा का एक नया सार्वजनिक दायरा विकसित होने लगा। क्या सामाजिक परिवर्तन हो रहे थे वो हम पढ़ रहे हैं। तो अब ये जो पढ़े लिखे वर्ग थे, मध्यम वर्ग, ये अपने विचार व्यक्त करते थे अखबार वगैरह के द्वारा, सार्वजनिक सभा वगैरह में। पुराने सामाजिक रीति रिवाजों, कायदे कानूनों एवं तौर तरीकों की उपयोगिता पर अनेक प्रश्न चिन्ह लगाए जाने लगे। मतलब पुराने जो तौर तरीके थे कि महिलाएं घरों से बाहर नहीं निकलेंगी, ऐसे बहुत तरह के, अब उन पर प्रश्न चिन्ह लगाया जाने लगा, उनको लोगों ने मानने से मना कर दिया था। महिलाओं ने पितृसत्तात्मक कायदे कानूनों को बदलने का प्रयास शुरू कर दिया। पितृसत्तात्मक समाज होता था, महिलाओं को विशेष महत्व नहीं दिया जाता था, तो महिलाओं ने उस पितृसत्तात्मक समाज के कानूनों को बदलने का प्रयास शुरू कर दिया और सार्वजनिक जीवन में उनकी भागीदारी बढ़ती गई। ठीक है बच्चों, तो हमने ये प्रश्न पूरे कर लिए हैं इस पाठ के। अगली कक्षा में हम नया पाठ शुरू करेंगे। धन्यवाद।